गाइस, 10 से 15 मिनट में आपके चेहरे को ग्लास जैसा चमका देगा आज का मेरा ये प्यारा सा नुस्खा। ये आपकी स्किन पे इतना फ्लॉलेस निखार लेकर आएगा ना कि खुद आप हैरान हो जाएंगी। अभी तक आपने बहुत महंगे फेशियल कराए होंगे, बहुत महंगे ट्रीटमेंट क्रीम्स भी अप्लाई करी होंगी, तो भी आपको ये वाला बेहतरीन वाला रिजल्ट नहीं मिलेगा जो आज आपको मैं शेयर करने वाली हूँ। इसको लगाने के बाद क्या क्या होने वाला है आपकी स्किन पे, लिस्ट बना लो, क्योंकि सारी प्रॉब्लम्स दूर होने वाली है। जो भी आपकी उबड़ खाबड़ स्किन है ना, वो बढ़िया चमकने वाली है। पहली प्रॉब्लम हमारी क्या होती है? पिगमेंटेशन। पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठंडी हवा से सर्दियों में हो जाती है, गर्मियों में गर्म चीज़ों से, बाहर धूप से, गर्मी से हमारी स्किन झुलस जाती है। ये पिगमेंटेशन पर बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा। दूसरी चीज़, अगर आपके एक्नी के मार्क्स हैं तो उनको ये रिड्यूस करेगा। तीसरा, अगर आपकी स्किन बहुत डल पड़ गई है, बेजान हो गई है, तो उसमें एक अलग सा ही निखार और ग्लो आ जाएगा। चौथी चीज़, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अनइवन है तो इवन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा और इसके साथ आपकी सारी अच्छे से डेड लेयर को निकालकर बाहर फेंकेगा। आपकी स्किन एकदम यूथफुल, यंग और एकदम प्लम सी लगेगी, हाइड्रेटिंग लगेगी। जो आपकी स्किन डल हो गई थी ना, एक अलग सा ही निखार, ग्लो, बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा सिर्फ 15 मिनट में। लगाना बहुत आसान है, खर्चा बचाओ है। इसका नाम है fasderma का ग्लो peel. ये ग्लो peel, डरिए मत, कोई वैसा वाला peel नहीं कि आपकी स्किन को peel कर देगा, बल्कि ये peel करेगा लेकिन आपकी स्किन की प्रॉब्लम्स को अपने साथ लेकर जाएगा उन 15 मिनट में। जैसे आप धोएंगे तो 15 मिनट बाद आपकी स्किन का ऑनेस्ट बताना, प्लीज गाइस, ऑनेस्ट रिव्यू देना, क्योंकि इसको मैं 1 मंथ से यूज कर रही हूँ अपनी स्किन पर, तो मुझे जो बेहतरीन रिजल्ट मिला तो मुझे लगा उसके बाद ही आप लोगों से शेयर करना चाहिए, because face बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो कुछ भी ऐसे मैं आप लोगों से, अपनी फैमिली से शेयर ना करूं जो आप लोगों के लिए प्रॉब्लमैटिक हो जाए। ये peel अगर आप बाहर किसी भी स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं या एक अच्छे सलून पे जो आजकल स्किन थेरेपिस्ट हैं उनके पास जाते हैं, तो एक सिटिंग के वो लोग चार्ज करते हैं 3 से 4,000 सिर्फ एक सिटिंग के। लेकिन अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूं तो ये है 6,000। शॉक मत हो जाओ, 6,000 में आपको मिल रही है इतनी बड़ी बॉटल जिसमें से आपको एक बार में सिर्फ 10 ड्रॉप लेनी है और हफ्ते में 2 बार लगाना है। तो आप खुद सोचो कि लिक्विड आपका कितने टाइम तक वर्क करेगा। ये आपका पैसा भी बचा रहा है। वो 6000 की रेशो देखो, जो आप 1100 रुपए का फेशियल कराते थे या 500 रुपए का, उसको कैलकुलेट करके देखो, इसकी कॉस्टिंग आपको ज्यादा सस्ती पड़ेगी और रिजल्ट नंबर 1, मतलब कोई शब्द ही नहीं है मेरे पास में, ऐसा बेहतरीन वाला रिजल्ट आएगा। क्योंकि वो शब्द आप दोगे कमेंट करके, ये वीडियो को जब देख लोगे, इसको ऑर्डर कर दोगे, तो अपने आप आपके पास बहुत सारे बेहतरीन वाले वर्ड्स होंगे। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप 20 हैं, 18 प्लस हैं तो ही आप इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि उससे पहले हमारी बेबी स्किन होती है, सेंसिटिव होती है, तो मैं उससे पहले आपको रेफर बिल्कुल नहीं करूंगी। आप बॉय हैं, गर्ल हैं, कोई भी अपनी स्किन पे ग्लो लाना चाहता है ना, तो ये सीक्रेट लगाना शुरू कर दो। ऑर्डर कर देना, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दिया है। www.clickoncare से आपको fasderma मिल जाएगी ग्लो peel, और COD भी अवेलेबल है, कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं आप, ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको कन्वीनियंट हो आप इसको खरीद सकते हैं। अब बात आ जाती है इसको लगाना कैसे है और इसमें ऐसे क्या इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमारे स्किन पे अच्छे से वर्क करते हैं। इसमें है hyaluronic acid, arginine, lactic acid और साथ में ग्लिसरीन, और ऐसे बहुत सारी चीजें इसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड हैं जो आपकी स्किन टोन को लाइटन करके ब्राइटन करने का काम करेंगे। अब बात करते हैं इसमें जो चार इंग्रेडिएंट मेन है जो आपकी स्किन पे काम करते हैं, वो है इसमें 10% है आर्गिनी, जो आपके पिगमेंटेशन को बढ़िया तरीके से रिमूव करती है। साथ में है 10% लैक्टिक। लैक्टिक जो दूध और दही में होता है, लेकिन उसके साथ बाकी कंपाउंड्स नहीं होते, तो हमारी स्किन जल्दी चमकती नहीं है, इंस्टेंट रिजल्ट नहीं आता। इसमें है 10% एस्कॉल ग्लूकोसाइड, जो आपकी पैचीनेस को, अनइवन स्किन को इवन करता है, राइट। और इसमें 2% है अल्फा आर्बुटीन, जो आपकी जितने भी पैच आ चुका है, पिगमेंटेशन है, आपकी स्किन पे यूथफुल ग्लो लाने के लिए, आपकी स्किन को हाइड्रेट करने का काम करता है। अगर आपको आजकल वैसे भी बहुत फेस्टिवल स्टार्ट होने वाले हैं, क्रिसमस आने वाला है यार, न्यू ईयर आने वाला है, और मैरिजेस तो भर भर के होती हैं दिसंबर और जान में, तो उस टाइम पे अगर आपके पास शाम को शादी में जाना है या खुद की मैरिज है और टाइम नहीं फेशियल कराने का, पैसे बचाने हैं, टाइम भी सेव करना है, तो FasdermaGlowPeel अप्लाई कर लो 15 मिनट के लिए, और उसके बाद उसको पानी से धो दो, और उसके बाद इसका बेहतरीन रिजल्ट ना बस देखते रह जाओगे। मेरे पास तो शब्द नहीं, शब्द अपने आप कैच कर लेना क्या होते हैं। अब जान लेते हैं इसको लगाना कैसे है। इसको लगाने से सबसे पहले आपको एक सेफ्टी रखनी है, किस किस चीज़ की, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं देता। आपको एक ईयरबड लेनी है, उसमें लेना है थोड़ा सा वैसलीन या नारियल का तेल, मैं यहाँ पे ले रही हूँ नारियल का तेल, और उसको अपने लिप्स के पास, अपनी नोज के इस एरिया में आसपास, अपनी आईज के कॉर्नर्स में इस तरीके से अप्लाई कर लेना है, क्योंकि ये एरिया होता है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव, तो यहाँ पे कोई इरिटेशन ना हो इसलिए। अब इसके 10 ड्रॉप्स आपको एक कांच के बाउल में डालनी है और इस तरीके का एक ब्रश लेना है। ब्रश की हेल्प से आप इसको अंडर आई एरिया में बिल्कुल नहीं लगाना, क्योंकि अंडर आई स्किन जो होती है बहुत सेंसिटिव होती है। आप अपने फोरहेड पे, नोज एरिया में, इस तरीके से अपने चिक्स पे, अपने माउथ एरिया में जो आपका डार्क रहता है, अनइवन रहती है मोस्टली हमारी स्किन, वहां पे आप इसको अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। हल्की सी आपको बर्निंग सेंसेशन होगी। कैसे? जैसे आप नींबू अपनी स्किन पे लगाते हैं या टमाटो लगाते हैं तो आपको हल्का सा बर्निंग जलता है ना, क्योंकि उसमें कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन पे मतलब काम कर रहे हैं, आपकी स्किन के टेक्सचर को निखारने वाले हैं। लेकिन अगर आपको ज्यादा बर्निंग सेंसेशन हो रही है, आपसे सहन नहीं हो रही, तो इमीडिएटली वॉश कर लें और कोई भी अपना मॉइस्चराइजर अप्लाई कर लें। तो यानी आपकी स्किन बहुत ओवर सेंसिटिव है जो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, तो आपके लिए ये नहीं बना। अदरवाइज ये हर स्किन टोन के लिए बना हुआ है। मतलब मेरी भी स्किन सेंसिटिव है, जोर से रब करने पे दाने हो जाते हैं, लेकिन मुझे ये सूट करा ऑनेस्टली, तो मैंने आपसे शेयर करा। अब उसके बाद आप इसको पूरे फेस पे लगाएं, 15 मिनट के लिए ऐसे ही रहने दें। उसके बाद पानी के बाउल में कॉटन डिप करें और इस तरीके से अपने पूरे फेस को वाइप कर लें। वाइप करने के बाद आप मेरे फेस पर खुद ही रिजल्ट देख सकते हैं। इस तरीके से आपने हफ्ते में 2 बार इसको इस्तेमाल करना है। लेकिन तो इसके साथ आपको सनस्क्रीन मस्ट है जो लगाना ही लगाना है। उसके बाद आपने सनस्क्रीन अपने हाथ पे लेना है, इस तरीके से आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है और अच्छे से मसाज देना है, क्योंकि अगर आप सन ब्लॉक नहीं लगाओगे तो ये ग्लो peel का कोई भी फायदा नहीं होगा। और अगर आप सन ब्लॉक लगाओगे अपनी स्किन पे, उसके बाद देखना आपकी स्किन सच में एक कांच की तरह, शीशे की तरह चमक उठेगी, दमक उठेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। लगाने की टाइमिंग की बात आती है तो आप इसको पूरे दिन में कभी भी लगा सकते हैं और सुबह जब घर से बाहर निकलें तो सनस्क्रीन कैरी भी करें और लगाकर भी बाहर जाएं 30 मिनट्स जाने से पहले। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। बस इसकी कुछ थी इंपॉर्टेंट टिप्स। पानी ज़्यादा पिए, हेल्दी डाइट लें तो आपकी स्किन अंदर से भी यूजफुल बनेगी। तो I hope guys आपको ये fasderma का ग्लो peel की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको हर एक चीज़ A to Z clear कर दी है। तो फटाफट से देरी किस बात की यार, इस सीक्रेट को लोगों से शेयर कर देना। मोस्टली गर्ल्स की आदत होती है कि हम लोग कुछ पता चलता है तो अपने तक बात रखती हैं और लोगों से शेयर नहीं करती और बोलती है तो नेचुरल निखार है। तो ऐसा मत करना यार, आप उनमें से एक नहीं हो। वीडियो को शेयर कर देना ताकि सब लोग अपनी स्किन को चमका सकें। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।